आज घर वापसी है बहुत अच्छा घूमे हम लोग अभी यहां से घर लाइग 90 बश्टेंड है आपका 554 किलोमेटर्स जो 11 आर्स दिखा रहा है अभी सुवेश के 5 बज रहे हैं हम लोग अभी यहां से स्टार्ट कर दिये हैं कोशिश करेंगे कि उससे पहले पहुँच जाए यहां से सबसे पहले हाईवे हमें अच्छा वाला मिलेगा राची से सो लेट्स फोकस ओन कैचिंग दा हाईवे वांस फिर हाईवे मिल जाए तो आराम से धीरे धीरे या फास्ट फास्ट ऐसे भी मन करेगा हम लोग घर पहुच जाएंगे सो बने रहिए आखिर तक और एंजोई कीजिए हम लोगों का राइड वैसे आज तो दिखाने के लिए ज्यादा कुछ होगा नहीं बट बाते होता रहेगा आप लोगों से एंड प्लीज एंजोई एंड शेयर तो फाइनली सन्राइज हो गया है लेफ्ट में बहुत सुंदर सन्राइज दिख रहा था इसलिए यहां पर विडियो ओन किया अभी भी घाटियों के रस्ते से ही चल रहे हैं अभी तक कुमला नहीं पहुचे है तो भुपुली और एक घंटे तेट घंटे में हाइवे हुचे तो चलिए तो यह रहा हाइवे पहुंच गए हम लोग हाइवे में यहां राची आने का दो रस्ता था एक हाइवे से जाता था और एक स्टेट हाइवे था सो अम लोग ने लोकल लोगों से पूछा तो वो बोले कि नहीं अगर बचना है ट्राफिक से तो आप लोग आराम से अंदर के रास्ते श्टेट हाइवे बहुत बहतरीन था वहीं से आप आ सकते हो यह पिछले जो फूटेजेस हैं वहां पर आपको वही रास्ता दिखा होगा सो अब हाइवे पहुंच गया हैं अब कहीं पर रुकेंगे प्रेक्पास्ट करने फिर आगे बढ़ते जाएंगे कि अभी एक सो बीस किलोमीटर चला लिये हैं अराउंड दूर है अभी जम्शिद पूर सौ किलोमीटर दूर जम्शिद पूर है कोलकाता 368 इस धावा पर रुके हैं जीत चाय पी रहा है खाना ओडर किये हैं पराठा अलू के पराठे और ऑमलेट बस अब वह खाके लंज इतना लेफ हो तो के इसमें पोशिश करेंगे क्योंकि रास्ता तो पुरा हाइवे ही मिलेगा तो अब घर पहुंचना है बस कि चलिए आप लोगों से लंच करें पर रोड पर मिलते हैं कि अब रेक्पास्ट के बाद यहां पर आके रुके थे जीत से थोड़ा गाली भी खाया वह आप लोगों सुनाता हूं क्योंकि पेट्रोल कम हो गया था और मेरा बहुत ही वह तो स्वावाव है कि मैं लो फूएल में भी चलाता रहता हूं जब तक दिखाए बट ऐसे एपाई इंजिन में करना तो नहीं चाहिए श्विसली उसने बोला कि नहीं इसे पेट्रोल भर लो और यह जामश्रित्पूर है डालमा राइड में दिखा था यह सब रास्ते आप लोगों को सभी बस रिफूएल करेंगे और कंटिन्यू करेंगे जर्नी करेंगे हिस्दी नहीं आप रास्ते देंगे ठाद रास्ते बबस रिफूएल करेंगे इंजिए श्ते वाँ खरकपूर पहुंच गए राइड अच्छे से चल रहा है यह ब्रिज रिसेंटली बना है एक दो महिने में क्योंकि लाश्ट में जब आया था यहां पे दो साइट ट्रैफिक जाता था सेमी रास्तों से यह ब्रिज तब बन रहा था तब ही जैसा कि देखी सकते हैं आप लोग यह ब्रिज बन गया है ट्रैफिक स्मूथ तो as always है ही और भी स्मूथ हो गया है हम लोग नॉन स्टॉप ही आ रहे हैं जमशित पूर से और कोशिश यही रहेगा कि घर तक अगर पहुंच जाए नॉन स्टॉप लास्ट इन सो किलोमीटर सो देखते हैं फिलाल तो कर प खरवा रहा है एक्चुली उसे वीक्टेस में बाइक उसका यूज होता है मेरा उतना यूज नहीं होता तो मैंने सोचा कि नहीं जो रेंज दिखा रहा है घर तक तो पहुंच ही जाओंगा फिर घर जाके ही आराम से रिफूइल कर लूँगा इसलिए मैं वेट कर रहा हूं वो आएगा रिफूइल करके फिर वेट कंटीनू ये पहुंच गए कोला घाट सो कोला घाट पहुंच गए मतलब अलमुस्ट घर आ गया है जैसा कि आप लोग को बताया था नॉन स्टॉप चला रहे हैं for the last 220 किलोमेटर घर और 80 किलोमेटर है hopefully नॉन स्टॉप ही पहुंच जाएंगे बाइक तो भाई साब क्या बताएं इस परपार्निंग ब्यूटिफुली अजिट शुट भी तो बस अभी घर पहुंचना है जल्द से जल्द और जब राइट खतम होने को आता है ना मन नहीं करता कि कहीं रुक के रेश्टू मन करते कि जब तक चला सके पटाफ यह सांतरागाची पार कर चुके हैं अभी बेले पोल में थोड़ा तो ट्रैफिक होगा ही जैसे जैसे शायर आता रहेगा मेरा घर यहां से और दो-तिन किलोमेटर ही है जीत को सेकेंड ब्रीज पकड़के रूपी होस्पिटल तक जाना पड़ेगा उसको और आधा घंटा लगेगा तो फुली तब तक मैं तो घर पहुंची जाओंगा यही सामने क्रॉसिंग से जीत उपर चला जाएगा ब्रीज लेके मैं ब्रीज के साइड से नीचे चला जाओंगा नवान्नों की साइड में तो यही पे खतम करते हैं यह एपिसोड और यह राइड बहुत अच लूमने जाएंगे हम लोग डिखते रहिए सपोर्ट बनाके रखिए और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर किजिए और जरूर सब्सक्राइब किजिए मेरे चैनल को तिल देन लॉगिंग ओफ स्मोकी वंडरर झाल